हाई एवरीवन कैसे हैं आप सभी आयोप आप सब बढ़िया होंगे तो बेटा हम क्या पढ़ रहे हैं हम पढ़ रहे हैं क्लास एट साइन्स का चेप्टर नमर वन दैट इज क्रॉप प्रडेक्शन एंड मैनेजमेंट उसके कई सारे टॉपिक्स को हम कवर कर चुके हैं आज क से पहले जब हम करते हैं तो प्लोइंग के बाद में क्या होता है कि हमारा जो फील्ड होता है उसमें कुछ अंडिजारेबल प्लांट सोग जाते हैं यानि कि जिन प्लांट को हमें जरूरत नहीं है वह प्लांट उग जाते हैं अब उन प्लांट को निकालना जरूरी होता है क्यों निकालना ज़रूरी होता है क्योंकि जो plant होते हैं जो अंड जारियल प्लांट हो गए हैं वो जो हमारा crop plant हो गएगा उसके साथ में competition करते हैं के क्या होगात अगर स बते हैं हमाधा उसमें न्यूट्रियंद की कमी हो जाएगी क्योंकि न्यूट्रियंद्स किसने ले लिये तो लिए निसमटेलिंग होगी और उसी होगा यह जो और यह को किन मिर्स प्लांट जो नहीं कर पहींगा और जो हमारे फार्मर जो उपता यह. तो इसलिए उन अन्डेजारेबल प्लांट्स को निकालना बहुत जरूरी होता है ठीक है तो कभी-कभी यह भी होता है कि जब हम सोइंग करते हैं एक तो मैंने बता है कि प्लोईंग के बाद में अन्डेजारेबल प्लांट्स उग जाते हैं तो उनको उसी टाइम पर निकाल करना चाहिए करने से पहले कभी कभी क्या कुझता है जो हमक्राइब करने के बाद गद्धार 60 मिन अपकर फिर्वा निकाल से तो मुलते हैं वीडिंग तो वीडिंग क्या हो गया वीडिंग होता है तब process in which we remove the weeds from our field जो हमारा field है उससे हम उन weeds को remove कर देते हैं उसका जो process है उसी को हम बोलते हैं वीडिंग इन फील्ड मैंनी अदर अन्डिजारेबल प्लांट्स में ग्रो नैचरली वह प्लांट्स नैचरली ही उपते हैं ऐसा नहीं है कि हमने उन प्लांट्स को नहीं शो करते हैं वह प्लांट क्रॉप के साथ में नैचरली ग्रो होते हैं इस अन्डिजारेबल प्लांट् होते हैं कि बीच में से टीक्ल को करना वीदिंग कहलाता है तीक है इस चलिए आप इस देख सकते हैं आप इस बग्याचार कॉल कि द है वह कि कन रही है वह खुरपी की वह से किसकी हे खुड़ब प्लांट्स को निकाल रही है यानि कि जिन प्लांट्स की हमको ज़रुवत नहीं है उन प्लांट्स को यह खुर्पी की हेल्प से निकाल रही है जब हमने प्लोइंग पड़ा था तो मैंने आपको बताया था प्लोइंग के मैथड्स जिसमें हमने ट्रेडिशनल पड़ा और तो ट्रेडिशनल में हमने एक चीज पढ़ेती हो हम पढ़ेते हो क्या होता है हो मतलब फावडा टाइप हम बोल सकते हैं पहले हम उसको यूज करते थे प्लोइंग में लेकिन अभी हम उसको मैनुवली यूज करते हैं जैसे कि खुर्पी की जो सेप है वह कैसी है खोके जैसी है उसमें क्या होता है एक ब्लेड होता है तो जो हमारी खुर्पी होती है उसमें भी आगे एक ब्लेड टाइप स्ट्रेक्चर होती है इस तरह से और उसका यह होता है एक वुड लॉग लगा होता है यही स्ट्रेक्चर हमारी होकी थी यह जो पार्ट है यह क्या है ब्लेड के जैसे वर्ग करता है यानि कि जो हमारी मिट्टी है उसको खोदने के काम में इसको लिया जाता है तो इस तरह का यह खुरपी होता है तो खुरपी की हेल्प से हम क्या करते हैं वीड को रिमूब करते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं वीडिंग is necessary since weeds compete with the crop plants for water, nutrients, space and light जैसा मैंने आपको बताया था कि वीडिंग बहुत ही जरूरी है क्योंकि जो undesirable plant है जो weed है वह हमारे crop plant के साथ में compete करता है किस चीज के लिए करता है water, nutrients, space and light के लिए thus they affect the growth of crop और इसले वह है जो crop है उसकी growth को बहुत ज़्यादा effect करते हैं उससे हमारा जो yield है वह है कम हो जाता है some weeds interfere even in harvesting and may be poisonous for animals and human beings ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारा जो crop plant है वह है उससे effect होगा जब हम harvesting करते हैं तो harvesting में क्या होता है कि अगर हमारा crop का plant है उसको harvest करना easy रहेगा लेकिन अगर उसमें weeds भी है तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा पहले उन weeds को हटाना पड़ेगा और उसके बात में जो हमारे crop के plants हैं उनको अलग से निकाल के रखना पड़ेगा तो हमारी मैना तोड़ी जादा हो गई may be poisonous for animals and human beings कभी कभी क्या होता है कि कोई-कोई weeds जो होते हैं वह ऐसे होते हैं जो हमारे human beings और जो animals होते हैं उनके लिए poisonous होते हैं तो जब हम harvesting करते हैं जब हम harvesting करेंगे आगे तो उसमें क्या होता है कि जो हमारे seed grains होते हैं उनको अलग रख लिए जाता है लेकिन जो husk होता है उसको हम अलग रखते हैं जो कि हमारे fodder के काम में आता जो हमारे गाय बेंस वगर होती है वह उसको चरती है तो अगर हमारे weeds भी उसमें आ गए तो क्या होगा कि जो हमारे animals है वह उस फॉडर को खाएंगे और मान लीजे कि उसमें कोई weed ऐसा आ गया जो poisonous है तो क्या करेंगा वह एनिमल के लिए harmful रहे जो poisonous weed था वह भी हमने खा लिए तो वह हमारी health के लिए भी काफी harmful होता है तो इसलिए weeds को remove करना बहुत ही जरूरी होता है